तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को एक अच्छा सा क्वेश्चन है, तो चलो इसको ट्राई करते हैं। ऐसे क्वेश्चन बार बार आ, पूछा जाता है और आपको करने आना चाहिए। Ratio of the weight of body on earth surface to surface of planet is 9.8, 9 ratio 4। मतलब वेट जो होता है वो बेसिकली क्या होता है, एम जी होता है। तो अर्थ पर लिखोगे तो वेट ऑन अर्थ और weight on planet is equal to G of earth और जी ऑफ प्लेनेट आ जाएगा nine by four, equation number first. लेकिन जी की जो वैल्यू होती है जी एम ओवर आर का स्क्वायर होती है किसी भी प्लेनेट के लिए, किसी भी प्लेनेट के लिए इसकी वैल्यू देखोगे तो ये इतनी आ जाती है। तो अगर तुम देखोगे इसकी वैल्यू इतनी एग्जिस्ट कर जाती है तो यहाँ से तुम जो है आ, उस प्लेनेट की रेशियो, यहाँ से रेशियो निकाल लो। तो यहाँ से तुम देखोगे बेसिकली जब मैं इसको रखूँगा तो मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो मास ऑफ अर्थ और मास ऑफ प्लेनेट ये और divided by by radius of earth और जी ऑफ अर्थ और जी ऑफ प्लेनेट की अगर मैं वैल्यू निकालता हूँ तो मास ऑफ अर्थ और मास ऑफ प्लेनेट और मल्टीप्लाई कर दूँ रेडियस ऑफ प्लेनेट और रेडियस ऑफ अर्थ का होल का स्क्वायर, ये वाली चीज़ हमें मिलेगी। और इस पूरे की वैल्यू नाइन बाई फोर है यार, ठीक है। और ये भी दिया हुआ है यहाँ पर, एक कंडीशन ये भी दिया हुआ है कि जो मास ऑफ प्लेनेट है वो नाइन अपान फोर एम है, मास ऑफ प्लेनेट जो है वो one upon nine by four mass of earth है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से तुम देखोगे M P upon M E की जो वैल्यू आ जाएगी वो वन अपान नाइन के इक्वल आ जाएगी। तो इसमें रख देते हैं तो देखो क्या मिलता है, हमें रेडियस चाहिए, ध्यान रखना है। तो जब इसको मैं सॉल्व कर दूंगा इसमें रखने के बाद तो देखते हैं क्या मिलता है। तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा यहाँ, तो यहाँ ये पहले ही नाइन बाई फोर यहाँ जमा पड़ा था और equal to M P upon M E one upon nine है, तो M E upon M P ये नाइन आ जाएगा और ये रेडियस ऑफ द प्लेनेट और रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर आ जाएगा। तो नाइन नाइन ए कट जाएगा। तो हमें चाहिए था उस प्लेनेट की रेडियस, तो उस प्लेनेट की रेडियस और radius of earth is equal to one by four under root मतलब वन बाई टू, तो रेडियस ऑफ जो प्लेनेट आ जाएगा वो radius of earth divided by two, तो रेडियस ऑफ अर्थ को यहाँ आर लिए हैं और टू लिए हैं तो टू से डिवाइड करें तो R by two is the final solution, मतलब डी ऑप्शन हम लोग का सही हो गया। Thanks for watching this video.